देखो बच्चों, अब करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन। ये कह रहे हैं कि प्रूफ करो, ये दो टेंजेंट्स हैं, ठीक है, इनका जो एक्सटर्नल पॉइंट से जो एंगल है ये सप्लीमेंट्री है, मतलब इसका और जो लाइन ऑफ कॉन्टैक्ट है, है ना इसका, तो यहाँ पे ये वाला टेंजेंट्स के लिए जो है लाइन पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट से लाइन जा रही है, यहाँ पे ये जा रही है, तो ये जो एंगल है angle P plus angle O, ये तुम्हारा सप्लीमेंट्री है, ठीक है, आ गया समझ में। तो सप्लीमेंट्री एंगल का सम कितना होता है 180, तो तुमको प्रूफ करना है कि ये वाला जो एंगल है और ये वाला जो एंगल है पी, ये दोनों 180 डिग्रीज है। अब तुम ये देखो बच्चों, ये क्या है, टेंजेंट है, है ना, तो ये टेंजेंट है और ये रेडियस है, तो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट पे ऑब्वियसली 90 डिग्री एंगल बनाएगी, सेम ऐसी यहाँ पे ही 90 डिग्री एंगल बनाएगी, ठीक है। तो मैं कह सकती हूँ that angle A is equal to 90 degrees, है कि नहीं। कैसे हो जाएगा ये 90 डिग्रीज, बाय थ्योरम 10.1। क्या कहता है theorem, tangent is perpendicular to the radius at point of contact, ठीक है, क्लियर है। सेम इसी तरीके से angle B is again equal to 90 degrees, ठीक। अब देखो, अब हम क्या करेंगे, हम इस क्वाड्रिलेटरल में ए पी बी ओ में हम एंगल सम प्रॉपर्टी लगाते हैं। क्या, angle A plus angle P plus angle B plus angle O is equal to, बताओ क्वाड्रिलेटरल के एंगल्स का सम होता है 360, ठीक है, क्लियर। अब तुम ये देखो बच्चों, यहाँ पर ए और बी दोनों तो 90 90 है, तो मैं लिख सकती हूँ 90, ये वाला भी 90 plus angle P plus angle O, this is equal to 360, ठीक। 90 90 कितना होता है बच्चों, 180 होता है, है ना, तो 180 को उधर ले आते हैं, angle P plus angle O is equal to 360 minus 180, ये कितना हो जाएगा 180 डिग्री। तो हमें यही तो प्रूव करना था that angle P plus O is equal to 180, ठीक है, क्लियर है।